नमस्कार, कार्यक्रम khabar duniya ki में आपका स्वागत है। मैं हूं ममता चोपड़ा। बीते हफ्ते विश्व भर में कई हैरान करने वाली घटनाएं देखने को मिली। मुस्लिम कट्टरवाद और मुस्लिम देशों के प्रति संकीर्ण नजरिया प्रदर्शित करने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने जहां अपनी पहली विदेश यात्रा के लिए सऊदी अरब को चुना, तो वहीं फ्रांस के युवा राष्ट्रपति ने एक नई तरह की कैबिनेट बनाकर एक नई सोच सामने रखी। और 200 सालों में पहली बार जापान के सम्राट अपनी मर्जी से छोड़ रहे हैं राजगद्दी। साथ ही आज के इस कार्यक्रम में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में बन रहे चीन के आर्थिक गलियारे को लेकर क्या हुए चौंकाने वाले खुलासे। लेकिन शुरुआत बड़ी खबरों के साथ। मुस्लिमों के खिलाफ विवादित बयान देने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति पहली विदेश यात्रा में पहुंचे सऊदी अरब। दोनों देशों के बीच हुआ अब तक का सबसे बड़ा 110 अरब डॉलर का हथियार सौदा। लगातार दूसरी बार हसन रूहानी को मिला जनादेश, चुने गए ईरान के राष्ट्रपति। कट्टरपंथी प्रतिद्वंद्वी इब्राहिम रईसी को दी शिकस्त। एफबीआई प्रमुख जेम्स कोमी को पद से हटाने को लेकर विवाद गहराया। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर पूर्व राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जेम्स फ्लिन के खिलाफ जांच बंद करवाने का लगा आरोप। रूस को गोपनीय खुफिया जानकारी लीक करने का भी आरोप। पूर्वी लीबिया पर कब्जे वाली लीबियन नेशनल आर्मी के एयरबेस पर पश्चिमी लीबिया की सेना का बड़ा हमला, 141 की मौत। पश्चिमी लीबिया ने रक्षा मंत्री को बर्खास्त कर दिए जांच के आदेश। जापानी इतिहास में पहली बार राजा अकिहितो छोड़ेंगे पद। जापानी मंत्रिमंडल ने दी राजा के पद त्याग विधेयक को मंजूरी। प्यार की खातिर राजघराना छोड़ेंगी राजकुमारी माको। अपने चुनाव प्रचार के दौरान कट्टरपंथी इस्लामिक आतंकवाद पर जोर देने वाले और राष्ट्रपति बनने के बाद सात मुस्लिम देशों पर ट्रैवल बैन लगाने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने जब अपनी पहली विदेश यात्रा के लिए महत्वपूर्ण इस्लामिक देश सऊदी अरब जाने की घोषणा की तो आश्चर्य होना स्वाभाविक ही था। यहां ट्रंप ने 50 मुस्लिम बहुल देशों के नेताओं को संबोधित किया। ट्रंप के संबोधन में जिस मुद्दे पर खास तवज्जो दी गई वो है आतंकवाद से लड़ाई, और वहीं लोकतंत्र और मानवाधिकार जैसे शब्दों से बचा गया।
चुनाव प्रचार के दौरान जिस राजा के बचाव में अमेरिका के भारी आर्थिक नुकसान का आरोप लगाते रहे थे, अब उसी की सरजमीन से अपने पहले विदेशी दौरे का आगाज कर राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पूरी दुनिया को चौंका दिया है। इस दौरान अमेरिका और सऊदी अरब के बीच 110 अरब डॉलर का हथियार सौदा भी हुआ है, जो व्हाइट हाउस के मुताबिक अमेरिका का अब तक का सबसे बड़ा हथियार सौदा है। इसके अलावा विभिन्न क्षेत्रों में करीब 15 समझौते भी हुए हैं।
अपनी इस यात्रा के दौरान ट्रंप ने खाड़ी देशों के प्रमुखों से भी मुलाकात की। उन्होंने इस्लाम के विषय पर होने वाले एक सेमिनार को भी संबोधित किया। यह सेमिनार उसी तर्ज पर था जैसा कि 2009 में बराक ओबामा ने काहिरा में मुस्लिम जगत को संबोधित किया था। दिलचस्प बात यह है कि सिर्फ तेरह महीने पहले जब अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति बराक ओबामा सऊदी अरब आए थे तो शाह सलमान ने उनके स्वागत में कोई गर्मजोशी नहीं दिखाई थी। एयरपोर्ट पर उन्हें लेने सिर्फ एक स्थानीय गवर्नर भेज दिया था। उनकी यात्रा को लाइव कवरेज भी नहीं दिया गया था। तब सऊदी अरब और उनके सहयोगी खाड़ी देश ओबामा द्वारा ईरान के साथ किए गए परमाणु समझौते से नाराज थे। ट्रंप शुरू से ही परमाणु समझौते के विरोध में रहे हैं और सत्ता में आने के बाद इसे खत्म करने की बात करते रहे हैं। साथ ही 9-11 हमलों में सऊदी अरब की भूमिका को उठाकर उसे कटघरे में भी खड़े करते रहे हैं। इसके अलावा मुसलमानों को लेकर विवादित बयान देते रहे हैं और सात मुस्लिम देशों पर अमेरिका में प्रवेश पर प्रतिबंध भी लगा चुके हैं। बावजूद इसके उन्होंने विदेश यात्रा की शुरुआत सऊदी अरब से करने को सिर्फ तरजीह ही नहीं दी, बल्कि कई अहम समझौते भी किए। इसी बीच अमेरिका के विदेश मंत्री ने हसन रूहानी के दोबारा चुने जाने पर उन्हें क्षेत्र में अपनी अस्थिरता पैदा करने वाली पारंपरिक नीति पर समीक्षा करने की सलाह देकर साफ कर दिया है कि क्षेत्रीय वर्चस्व की लड़ाई में सऊदी अरब अब भी अमेरिका की पहली पसंद है। ट्रंप आठ देशों की विदेश यात्रा पर हैं। वे सऊदी अरब के बाद इजराइल, फिलिस्तीन क्षेत्र, ब्रसेल्स, वेटिकन सिटी और सिसली भी जाएँगे।
ईरान में राष्ट्रपति चुनावों के नतीजे विश्व नेताओं के लिए अच्छी खबर लेकर आए हैं। हसन रूहानी, जो परिवर्तन के नारे के साथ 2013 में राष्ट्रपति बने थे, एक बार फिर राष्ट्रपति चुन लिए गए हैं। रूहानी ने अपने निकटतम प्रतिद्वंद्वी कट्टरपंथी इब्राहिम रईसी को मात दी। इसे दुनिया के दूसरे मुल्कों के साथ ईरान के संबंधों को पुनर्भाषित करने और देश की संकट से जूझ रही अर्थव्यवस्था को नई गति प्रदान करने के रूहानी के प्रयासों पर जनता की मुहर लगाए जाने के तौर पर ही देखा जा रहा है। राष्ट्रपति रूहानी के पास अब अपने सुधार कार्यक्रमों को आगे बढ़ाने, चरमपंथ को खत्म करने और अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए बड़ा जनादेश है।
तेहरान की सड़कों पर जश्न है। ज्यादा आजादी के नारे को जनता ने एक बार फिर सराहा है। हसन रूहानी दोबारा ईरान के राष्ट्रपति चुन लिए गए हैं। रूहानी ने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी अनुदारवादी पहचान रखने वाले इब्राहिम रईसी को मात दी है। अड़सठ साल के हसन रूहानी सुधार और परिवर्तन का नारा देते हुए 2013 में राष्ट्रपति बने थे। तब रूहानी ने और ज्यादा आजादी और पश्चिमी देशों के साथ रिश्तों का दरवाजा खोलने की बात कही थी। रूहानी ने ईरान को अलगाव से बाहर निकालने के लिए परमाणु मुद्दे पर पश्चिमी देशों के साथ बातचीत शुरू की और समझौता भी हुआ। इसके बाद ईरान की विदेश नीति के नए दौर का आगाज हुआ। कई पश्चिमी नेताओं ने ईरान का दौरा किया, फिर भी विकास और रोजगार के वादे पूरे नहीं हुए। महँगाई की दर को 40% से 10% लाने में कामयाबी जरूर मिली, लेकिन बेरोजगारी की दर अभी भी बारह प्रतिशत बनी हुई है। पच्चीस से कम आयु के युवा लोगों में बेरोजगारी दर 26 प्रतिशत है। रूहानी ने विपक्षी कार्यकर्ताओं के दमन को खत्म करने का वादा किया था, लेकिन 2009 के चुनाव में धांधली की शिकायत करने वाले मेहदी कारूही, मीर हुसैन मुसावी और उनकी पत्नी ज़हरा रानार्द अभी भी नजरबंद हैं। रूहानी ने नागरिक अधिकार चार्टर बनाने का वादा किया था और उसे आगे भी बढ़ाया, लेकिन कानून मंत्रालय के हस्तक्षेप से वो भी खटाई में पड़ गया। कट्टरपंथी मौलवी का समर्थन न मिलने के चलते रूहानी के सांस्कृतिक सुधार नीति आगे नहीं बढ़ पाई। एक बार फिर उसे मुद्दा बनाया है और जनता ने पसंद किया है। ईरान की राजनीतिक व्यवस्था में राष्ट्रपति सर्वोच्च नहीं है, सर्वोच्च नेता सर्वोच्च धार्मिक नेता होता है। हर महत्वपूर्ण मुद्दे पर उसका फैसला अंतिम होता है। वो देश की घरेलू और विदेश नीति तय करता है और ईरान की सेना का सर्वोच्च कमांडर होता है। चार साल के लिए चुना जाने वाला राष्ट्रपति देश की आर्थिक नीति के लिए जिम्मेदार है। वो अपने मंत्रियों का चुनाव खुद करता है, लेकिन उसके लिए उसे निगरानी परिषद और संसद से अनुमोदन लेना पड़ता है। दो कार्यकाल के तुरंत बाद राष्ट्रपति तीसरे कार्यकाल के लिए चुनाव नहीं लड़ सकता है।
चीन में अभी पिछले हफ्ते ही वन बेल्ट वन रोड योजना पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था, जिसमें भारत ने जिस चीन पाकिस्तान औद्योगिक गलियारे के संबंध में उसकी चिंताओं को लेकर आपत्ति जताई और हिस्सा नहीं लिया, अब उसी गलियारे के पीछे का चीन की मंशाओं का सच पाकिस्तानी मीडिया में कई ऐसे सवाल खड़े कर रहा है जिनको लेकर सरकार मुश्किल में नजर आ रही है। पाकिस्तान में एक वर्ग पहले ही इस गलियारे को लेकर सवाल उठाता रहा है। आइए आपको बताते हैं कि पाकिस्तान के डॉन अखबार ने इस गलियारे को लेकर क्या चौंकाने वाले खुलासे किए हैं।
चीन की महत्वाकांक्षी परियोजना वन बेल्ट वन रोड का हिस्सा माने जाने वाले चीन पाकिस्तान औद्योगिक गलियारे को भारत ने अपनी संप्रभुता पर हमला मानकर इसके बहिष्कार का निर्णय किया है। अब पाकिस्तान से भी ऐसे ही सुर सुनाई दे रहे हैं। पाकिस्तान के डॉन अखबार ने गलियारे को लेकर जो खुलासा किया है, वो चौंकाने वाला है। पाकिस्तान का दावा है कि चीन को ग्वादर बंदरगाह से जोड़ने वाले इस औद्योगिक गलियारे के ज़रिए उसके यहाँ 50 अरब डॉलर का निवेश होगा, लेकिन अखबार की रिपोर्ट फ़ायदे कम, नुकसान ज़्यादा की बातें कर रहा है। चीन पाकिस्तान से अपने नागरिकों और कारोबारियों के पाकिस्तान आने जाने के लिए वीज़ा की बाध्यता को समाप्त करने की उम्मीद कर रहा है। इस आधार पर शक जताया जा रहा है कि कहीं चीन पाकिस्तान की स्थिति भी तिब्बत की तरह बनाने की योजना पर तो काम नहीं कर रहा। गलियारे की 24 घंटे वीडियो कैमरों के ज़रिए निगरानी होगी।
लेकिन ये स्पष्ट नहीं है कि निगरानी का केंद्र कहाँ होगा। चीन इसे अपनी जमीन से करना चाहता है। अगर ऐसा होता है तो ये पाकिस्तान की संप्रभुता के विरुद्ध होगा, क्योंकि चीन के पास पाकिस्तान की पल पल की जानकारी होगी। मूल दस्तावेजों में चीन ने कई ऐसी शर्तें रखी हैं जिससे पाकिस्तान के कृषि क्षेत्र में चीन का काफी दखल बढ़ जाएगा। बीज से लेकर फसलों के प्रसंस्करण तक में चीन की भूमिका बढ़ने के स्पष्ट संकेत इस दस्तावेज में मिलते हैं। साथ ही चीनी संस्कृति को पाकिस्तान में बढ़ावा देने वाले कदमों की चर्चा भी इस दस्तावेज में की गई है। इन सभी बिंदुओं को देखते हुए पाकिस्तान में एक वर्ग इस गलियारे को लेकर सवाल उठाने लगा है। रही बात जमीन अधिग्रहण की, तो इसे लेकर पहले से ही विवाद था। अखबार की माने तो ये समझौता पत्र 231 पन्नों पर आधारित है। पाकिस्तान सरकार को इस समझौते पर दस्तखत करने के लिए कुछ राज्यों की सहमति अनिवार्य थी। सरकार को डर था कि अगर मूल रूप से दस्तावेज भेजा गया तो राज्य मुकर सकते हैं, लिहाजा मूल दस्तावेज के बदले 31 पन्नों का ही एक संक्षिप्त दस्तावेज राज्यों के पास भेजा गया, जिससे आपत्तिजनक बातें गायब हैं। अखबार के खुलासे से विपक्ष ने मूल दस्तावेज को सार्वजनिक करने की मांग की है, यानी आने वाले दिनों में पाकिस्तान में ये मुद्दा गर्मा सकता है।
अमेरिका की राजनीति में विवादों का उबाल इस वक्त उफान पर है। सवाल उठ रहे हैं कि क्या ट्रंप ने पूर्व राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जेम्स फ्लिन के खिलाफ एफबीआई जांच को रोकने की कोशिश की थी? क्या अमेरिकी चुनाव में कथित रूसी दखल के बीच के संबंध की जांच को ट्रंप ने प्रभावित किया था? क्या इसी के चलते कॉमी को हटाया गया? क्या वास्तव में रूस के साथ ट्रंप ने खुफिया जानकारी साझा की थी? सवाल काफी गंभीर हैं और इन सवालों के घेरे में है खुद राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप।
अमेरिका में एफबीआई प्रमुख जेम्स कॉमी की बर्खास्तगी का विवाद गहराता जा रहा है। कॉमी को उनके पद से हटाए जाने के बाद सामने आए कुछ दस्तावेजों ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। आरोप है कि ट्रंप ने पूर्व राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जेम्स फ्लिन के खिलाफ एफबीआई जांच को रोकने की कोशिश की थी। फ्लिन रूसी अफसरों से संबंधों को लेकर जांच के घेरे में थे और उन्हें अपने पद से इस्तीफा तक देना पड़ा था। अमेरिकी मीडिया का दावा है कि ट्रंप ने फ्लिन के खिलाफ जांच बंद करने को कहा था। ये दावा कौमी द्वारा लिखे गए एक ज्ञापन के आधार पर है, जिसमें कहा गया है कि मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसे जाने दे सकते हैं। ये ज्ञापन फ्लिन के इस्तीफे के एक दिन बाद ट्रंप और कोमी के बीच हुई बैठक के बाद लिखा गया है। कोमी को अचानक ही एक ऐसे समय में पद से हटा दिया गया था जब वह ट्रंप के चुनावी अभियान और अमेरिकी चुनाव में कथित रूसी दखल के बीच के संबंध की जांच कर रहे थे। हालांकि ट्रंप ने ऐसे आरोपों का जोरदार खंडन किया है।
Well, I respect the move, but the entire thing has been a witch hunt, and uh, there is no collusion between certainly myself and my campaign, but I can always speak for myself and the Russians, zero. Uh, I think it divides the country.
रूसी दखल मामले की जांच का जिम्मा पूर्व एफबीआई निदेशक रॉबर्ट मुलर को सौंपी गई है, जो काफी सख्त स्वभाव के माने जाते हैं। लेकिन इस बीच रूस के साथ जानकारी साझा करने का एक और मामला भी सामने आया है, जिससे अमेरिका की राजनीति गर्मा गई है। एक अखबार का दावा है कि ट्रंप ने रूस को गोपनीय खुफिया जानकारी लीक की है। खबर में कहा गया है कि ट्रंप ने रूसी विदेश मंत्री सर्जेई लावरोव से कोड वर्ड सूचना पर बात की। जासूसी एजेंसियां बेहद गोपनीय जानकारियों को कोड वर्ड सूचना कहती हैं। मामले ने तूल पकड़ा तो ट्रंप ने ट्वीट कर कहा कि इस्लामिक स्टेट समूह के खिलाफ लड़ाई मजबूत करने के लिए रूस के साथ जानकारी साझा करने का उन्हें पूरा अधिकार है। मामले को लेकर जहां विपक्षी डेमोक्रेट हमले बोल रहे हैं, तो वहीं रिपब्लिकन पार्टी में भी मतभेद देखे जा रहे हैं। बेचैनी इस कदर है कि पार्टी के एक सांसद ने तो यहां तक कह डाला है कि ट्रंप प्रशासन में हो रहे घोटाले वाटरगेट कांड के स्तर तक पहुंच रहे हैं।
वेनेजुएला एक ऐसा देश जिसके पास अपार तेल भंडार है, लेकिन विडंबना देखिए कि इसके नागरिक आज दाने दाने को मोहताज हैं। एक और राष्ट्रपति निकोलस मादुरो के खिलाफ अप्रैल में जो विरोध प्रदर्शन शुरू हुए थे, उनमें मरने वालों की संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है। तो दूसरी ओर महंगाई और गरीबी के चलते हिंसा, लूटपाट आम बात हो गई है। आर्थिक संकट से जूझ रहे वेनेजुएला में अस्थिरता बढ़ रही है।
हर गुजरते दिन के साथ वेनेजुएला में हालात बदतर होते जा रहे हैं। दाने दाने को मोहताज नागरिक लूटपाट पर उतर आए हैं। राष्ट्रपति निकोलस मादुरो के खिलाफ अप्रैल में शुरू हुए विरोध प्रदर्शन में मरने वालों और घायल होने वालों की संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है। लोस टेक्स में छात्र कई हफ्तों से पढ़ाई छोड़ आंदोलन में कूद पड़े हैं। पहले से भयावह आर्थिक संकट से जूझ रहे वेनेजुएला में अस्थिरता बढ़ गई है। खाद्य सामग्री और दवाओं की व्यापक कमी है। गरीबों और भूखों पर महंगाई की मार उनके मुंह का निवाला छीन रही है। दुकानों पर लंबी कतारों की तरह जगह-जगह पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच झड़पें अब आम बात हो गई हैं। वेनेजुएला के ताजा हालात पर अमेरिका ने भी चिंता जताई है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने तो वेनेजुएला में चल रही स्थिति को मानवता के लिए अभिशाप तक बता डाला है।
And we will do whatever is necessary, and we'll work together to do whatever is necessary to help with fixing that.
जो कुछ जरूरी होगा हम वो करेंगे। इसे ठीक करने के लिए जो कुछ जरूरी होगा उस पर हम मिलकर बात करेंगे। यह मानवता के लिए अभिशाप है।
And I'm really talking on a uh,
वेनेजुएला के राष्ट्रपति निकोलस मदुरो ने अमेरिका पर पलटवार करते हुए कहा है कि ट्रंप हस्तक्षेप की नीति से बाज आएं। उन्होंने कहा कि ट्रंप की नीति वेनेजुएला की समाजवादी सरकार की संप्रभुता का उल्लंघन करती है।
मैं डोनाल्ड ट्रंप की आक्रामकता, हस्तक्षेप की धमकियां, वेनेजुएला पर अपनी राय देने की असभ्यता के खिलाफ देशवासियों से एकजुट होने की अपील करता हूं। डोनाल्ड ट्रंप को कहना चाहता हूं कि वेनेजुएला के मामले में दखल न दें।
इससे पहले ट्रंप प्रशासन ने वेनेजुएला के सुप्रीम कोर्ट के आठ सदस्यों पर देश के लोकतंत्र को नुकसान पहुँचाने का आरोप लगाते हुए पाबंदियाँ लगा दी थीं। पिछली मार्च में आए एक आदेश में शीर्ष अदालत ने विपक्ष नियंत्रित असेंबली की बाकी की शक्तियों को रद्द कर दिया था, जो घातक अशांति की लहर का कारण है। रूस ने मासिक आधार पर कई हज़ार टन गेहूँ वेनेजुएला भेजने का वादा किया है। उम्मीद की जा रही है कि इससे वेनेजुएला को खाद्य संकट से निपटने में मदद मिलेगी। अपार तेल भंडारों के बावजूद वेनेजुएला में भोजन, दवा और अन्य मूलभूत चीज़ों की कमी है। विपक्ष इसके लिए समाजवादी सरकार के कुप्रबंधन और भ्रष्टाचार को दोषी ठहराती है। वहीं राष्ट्रपति निकोलस पूंजीवादी विपक्ष द्वारा की गई गड़बड़ी को दोष दे रहे हैं। दोनों ओर से आरोप प्रत्यारोप के दौर के बीच जनता दाने दाने के लिए तरस रही है।
संयुक्त राष्ट्र की संस्था यूनिसेफ ने एक रिपोर्ट जारी कर बच्चों के अकेले पलायन करने पर चिंता ज़ाहिर की है। संस्था के मुताबिक पिछले दो वर्षों के दौरान तीन लाख से ज़्यादा बच्चों ने अकेले पलायन किया। यूनिसेफ के मुताबिक इस तरह के शरणार्थी बच्चों की संख्या वर्ष 2010-2011 की तुलना में पाँच गुना तक बढ़ चुकी है। फ्रांस की राजनीति एक नए दौर में प्रवेश करती दिख रही है। पहले राष्ट्रपति चुनावों में जनता ने पारंपरिक दलों से इतर एक नई राजनीतिक पार्टी को बहुमत से जिताया और अब राष्ट्रपति मैक्रो ने कई दलों के दिग्गजों, विशेषज्ञों और व्यापार जगत के लोगों को ही कैबिनेट में जगह देकर राजनीतिक पंडितों को हैरान कर दिया है। साथ ही जनता से किए गए चुनावी वायदे के मुताबिक कैबिनेट में आधे पदों पर महिलाओं को जगह दी गई है। इस तरह एक प्रगतिशील राजनीतिक सोच तो मैक्रो ने सामने रख दी है, लेकिन इस पहल की पहली परीक्षा होगी अगले महीने जब संसदीय चुनाव होने हैं।
राजनीति की अलग अलग धाराओं से कई हस्तियों को एक साथ लाकर फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रो ने नई मिसाल पेश की है। नई राजनीतिक पार्टियों के साथ सियासी सफ़र की शुरुआत करने वाले मैक्रो ने कई दलों के दिग्गजों को लेकर अपनी कैबिनेट में जगह देकर दक्षिणपंथियों को हैरत में डाल दिया है। इनकी कैबिनेट की सबसे खास बात रही कि मैक्रो ने अपने चुनावी अभियान में अपने वादे के मुताबिक नए कैबिनेट में आधे पदों पर महिलाओं को जगह दी। शायद इसी वजह से इनकी कैबिनेट को महिला संतुलित कैबिनेट भी कहा जा रहा है, जिसमें 22 में से 11 पदों पर महिलाएँ हैं। हालाँकि पाँच प्रमुख पदों में से केवल एक ही महिला को सौंपा गया है। यूरोपीय संसद की पूर्व सदस्य और यूरोपीय देशों के बीच निकट सहयोग की घोर हिमायती सिल्वी गोलार्ड को रक्षा मंत्रालय की अहम ज़िम्मेदारी मिली तो ओलंपिक चैंपियन लॉरा फ्लेसेल को खेल मंत्री बनाया गया है। मध्यम रूढ़िवादी विचारधारा की ब्रूनो ले मेयर को आर्थिक मामलों का मंत्री, लियोन के सोशलिस्ट मेयर जेरार्ड कोलोम को गृह मंत्री और मध्यमार्गी दल के फ्रांसवा बायरू को न्याय मंत्री बनाया गया है। ज्यां इव ड्रिया, जो पूर्व राष्ट्रपति फ्रांसवा ओलांद के समय रक्षा मंत्री थे, अब विदेश मंत्रालय का कार्यभार संभालेंगे।
मैक्रो ने अपनी सरकार में नए चेहरों को भी जगह दी है। कारोबार जगत में दखल रखने वाली मुरियल पेनिको को श्रम मंत्री बनाया गया है। मैक्रो ने रिपब्लिकन नेता एडुआर्डो फिलिप को फ्रांस का नया प्रधानमंत्री बनाने की घोषणा की। नए राष्ट्रपति ने न केवल राजनीतिक दलों और नेताओं को कैबिनेट में जगह दी है, बल्कि विशेषज्ञों और कारोबार जगत से जुड़े लोगों को भी शामिल किया है। टैक्स रिकॉर्ड का पता लगाने की वजह से हुई देरी, फ्रांस के नए राष्ट्रपति को उम्मीद है कि अगले महीने होने वाले संसदीय चुनाव में उनकी टीम बेहतर प्रदर्शन करेगी और दोबारा राष्ट्रपति बनने की उनकी संभावनाएँ मज़बूत होंगी।
विकीलीक्स के संस्थापक जूलियन असांज के खिलाफ सात साल से जारी रेप के एक मामले की जाँच को स्वीडन के अभियोजक कार्यालय ने बंद करने का फैसला किया है। वर्ष 2012 से इक्वाडोर के लंदन स्थित दूतावास में शरण लिए असांज के लिए ये बड़ी न्यायिक जीत है। स्वीडन के लोक अभियोजक कार्यालय के लिए असांज के खिलाफ पूरे यूरोप में लागू गिरफ्तारी वारंट पर अमल करने का या उसे निरस्त करने का शुक्रवार को आखिरी दिन था। पूर्वी लीबिया पर कब्जे वाली लीबियन नेशनल आर्मी के एक एयरबेस पर पश्चिमी लीबिया की सेना ने एक बड़ा हमला कर 141 लोगों को मार डाला है। हमले से दोनों पक्षों के बीच युद्ध विराम मुश्किल में पड़ गया है। लीबिया में इस समय दो अलग-अलग सरकारें हैं। इनमें पूर्वी भाग में लीबियन नेशनल आर्मी का कब्जा है, जबकि पश्चिमी भाग में यूनाइटेड नेशंस की सरकार है। दक्षिण अफ्रीका में महिलाओं और बच्चों के खिलाफ हिंसा की बढ़ती घटनाओं के विरोध में राजधानी प्रिटोरिया में निकाले गए मार्च में सैकड़ों लोगों ने हिस्सा लिया। मार्च में शामिल लोगों में ज्यादातर पुरुष थे। दक्षिण अफ्रीका की गिनती दुनिया के उन देशों में होती है जहाँ यौन हिंसा की दर सबसे ज्यादा है। आंकड़ों के मुताबिक बीते साल इस तरह के चौंसठ हजार मामले दर्ज किए गए थे। इतिहास गवाह है कि कभी किसी शासक ने अपनी इच्छा से ना तो गद्दी छोड़ी है, ना ही अपने अधिकार। लेकिन जापान की राजशाही आज एक अलग नजीर पेश कर इतिहास बना रही है। जापान के सम्राट अपनी मर्जी से अपना पद छोड़ रहे हैं, जिसके लिए बाकायदा विधेयक लाया गया है, और राजकुमारी माको प्यार की खातिर एक आम नागरिक से शादी कर राजघराना छोड़ रही हैं। माना जाता है कि लगभग 2600 सालों से चली आ रही है जापान की राजशाही वंशावली।
पिछले 200 सालों में ऐसा पहली बार होगा जब जापान का सम्राट अपनी गद्दी का परित्याग करेगा और जापान ने इसके लिए कानूनी बंदोबस्त भी कर लिया है। जापान सरकार ने अपने राजा अकिहितो को पद छोड़ने की अनुमति देने वाले विधेयक को मंजूरी दे दी। अब इसे संसद से मंजूरी दिलाई जाएगी। कानून बनने के तीन साल के भीतर राजा को पद त्यागना होगा। इससे पहले आई खबरों में बताया गया था कि तिरासी वर्षीय अकिहितो दिसंबर 2018 में पद छोड़ सकते हैं। युवराज नारुहितो 1 जनवरी 2019 को जापान के सम्राट बन सकते हैं। पिछले साल जुलाई में सम्राट के पद छोड़ने की इच्छा सामने आने के बाद जनता चकित रह गई थी। अगस्त में सम्राट ने सार्वजनिक रूप से अपनी उम्र और गिरते स्वास्थ्य का उल्लेख किया था।
इसे बड़े बेटे को मुकुट सौंपने की उनकी इच्छा के रूप में भी देखा गया, लेकिन जापानी कानून में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। यही वजह है कि राजा की इच्छा पूरी करने के लिए विधेयक लाया जा रहा है। 23 दिसंबर 1933 को पैदा हुए अकिहितो ने अपने शासनकाल का ज्यादातर समय अपने पिता के नाम पर एशिया में जंग का घाव भरने में बिताया। उन्होंने सामान्य नागरिकों को राजशाही के करीब लाने में अहम योगदान दिया। जापान में कभी राजा को दिव्य शक्ति माना जाता था, लेकिन मौजूदा दौर में लोगों की एकता के प्रतीक के रूप में संविधान में परिभाषित किया गया है, जिसके पास कोई शक्ति नहीं है। उनके औपचारिक कर्तव्य में वृक्षारोपण से लेकर विदेशी नेताओं, राजदूतों का स्वागत करना है। एक तरफ सम्राट बढ़ती उम्र के कारण गद्दी छोड़ रहे हैं, तो दूसरी ओर राजकुमारी माको प्यार की खातिर शाही शान और शौकत त्याग रही हैं। वो पेशे से एक कानूनी सहायक 25 वर्षीय युवक केई कोमुरो से प्यार करती हैं और उनसे शादी करना चाहती हैं। जापानी राजघराने के नियम के अनुसार कोमुरो से शादी करते ही राजकुमारी माको का राजघराने से रिश्ता टूट जाएगा और वो जापान की एक आम नागरिक बन जाएंगी। उन्हें ऐसा करने की इजाजत भी मिल चुकी है।
निदा फाजली सही कहते हैं कि किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती हैं, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। हर एक सफ़र को है महफूज रास्तों की तलाश, हिफाजतों की रिवायत बदल सको तो चलो। khabar duniya ki कार्यक्रम के आज के इस अंक में बस इतना ही। आप अपने सुझाव, अपनी प्रतिक्रियाएं हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है khabar duniya ki एट जी मेल डॉट कॉम। और जाते जाते हम आपको छोड़े जा रहे हैं मॉस्को के रेड स्क्वायर पर आयोजित होने वाले पारंपरिक भव्य विजय दिवस परेड की कुछ रोचक झलकियों के साथ। हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।